जी नमस्कार सर प्रश्न करें प्रश्न मैठम हरिया है मेरे दिक्कत आ रही मेरे को ठेक नी हो रहा है एज कितनी है सर इसे में को अप्रश्न करें और अब हर्निया मैठम हरिया अगर अभी शुरू हुआ है, कम है बीमारी तो अच्छा हो सकता है, अगर ज्यादा हो गया तो फिर उसका उप्रेशन कराना पड़ेगा, अगर इप्तिदाई पोजिशन में किसी को हलनिया हो तो धनिया, सौफ और अलसी, धनिया, सौफ और अलसी का सो सो गिराम खरीदें, एक चीज़ सो गिराम हो तो दूसरी भी तीसरी भी, धनिया, सौफ और अलसी, सो सो गिराम खरीदें, और इसको पौडर बना कर रखने हैं, एक चम्मक भर के खाएं और एक चुटकी, नमक, जैतूल पानी में मिला लाए और इस पानी से खाएं दिन में दो बार ले सकते हैं अगर मामुली सा है तो इसको फाइदा होना मुम्किन है मन्जु जी से बात कर लेते हैं स्वागत है मैम आपका नमस्कार मैम इस लिख घलो जी कि मन्जु जी मैं हजीर हूँ बता ये क्या सवाल है मैं बात कर रहा हूँ जाहिन स्वागत आपका आपकी बात हकीम सहाब से हो रही है मैम जी मैं आपके कंपनी से बहुंट मैं टीवी से मत सुनिए देर में जवाब देंगी आप पहले आप अपनी बात पूरी कर लीजे बोलिए निगन जी मैं मंगाई थी आपके कंपनी से बोल किया मंगाई थी मिरा ठीक है हपीम सहाब तो उसको मैं आज 10 दिन होगा ले रही हूं और ये मेरा ना कुछ तो फारत हलका फुलका है उतना तो नहीं है मैं वच्छे द्रक्तर की भी दवाई ले रही हूं मेरे पैर में दर्व हैं और मेरा ये एंसी पहले नहीं आता था लेकिन आज मेरे को हो गया है एक साल से बंद था मेरा कभी होता नहीं था मेरा तो उसी के बारे में मैं पूछने काया थी थी कि कोई उसके तावा के काड़ तो नहीं हाकीम साहथ इसलिए में बात करना थी एज कितनी है आपकी एज उम्र कितनी है मेरा 47 साल है ठीक है जी और बेट है 7-6 है मेरा ठीक है ना अच्छा देखिए ये सिस्टम को दुरूस करता है गौंसिया आपने लिया है फाइदा भ दस दिन में इतना ही फाइदा है तो कि आप कह सके कि हाँ मुझे कुछ फाइदा है इतना ही फाइदा काफी है और ये क्यूंकि हमारे शरीर के सिस्टम को अच्छा करता है तो वो जो सिस्टम खराब था आपका एमसी का उसको भी उसने दुरूस कर दिया तो फिर भी आप अपने गाइनिक से मश्वरा कर सकते हैं उसके बारे में और अभी आपकी उमर्त नहीं हैं इसके बंद होने की तो वो रुका हुआ था इसने उसको भी खोल दिया और आपके श्रीर पर तेजी से काम कर रहा है यह जो आपके पास बहुत सिया है ये अपने खतम होने से पहले आपके दद को खतम करने की सिलायत रखता है जितना भी आपके पास बहुत सिया है उसे इस्तमाल करें आदा आदा गिराम की सूरत में और आप इसको उसे फाइदा उठा सकते हैं बिलकुर तो मैं देखिए अभी सि का आराम मिल रहा है तो इसका मतलब कि आने वाले कुछ दिनों में आपको बहुत जादा आराम मिलने वाला है और साथ ही भी बताना चाहूंगी कि हकीम साब हमेशा बोलते हैं कि अगर आपका दर्द बढ़ जाता है तो आपको घबराने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप सयम के साथ इंतजार के साथ गौन सियक इस्तमाल कीजिक को कोई भी क्वेरी करना चाहती है तो लाइफ कारेक्र में कॉल नहीं लगती है आप हेलप लाइन नंबर पे कभी भी कॉन्टाइक कर सकती है आप हकीम साहब की यूट्यूब चैनल पर जाके आप अपनी और हकीम साह लालचन जी स्वागत है आपका नमस्कार जी नमस्कार सर कहां से बात कर रहे हैं आपका स्वाल मेरा स्वाल बहुती नहीं लिखो जी बताईए एक तो मेरा है जी हाट के दोबार ऑपरेशन हो चुका है मेरा जी मेरे कस्टोल फुरा बढ़ा हुआ है विपी की भी हाई रहता है आपके उमर कितनी है उमर मेरी है जी 57 ठीक है सर जी और क्या सवाल है और भी कोई सवाल है सर हाँ जी दो तिन साल है पूछिए आपके एक जी गॉंट शिया मुआ था मैंने मेरी बाइस के लिए वह भी चलूत नहीं किया करूँगा मैं अब चलू एक दो दिन में जी उसका वेट कुछ जागा है और पैरों में दर्द है उसके कितने दिन से ले रहे है गॉंट शिया वो नहीं जी देने नहीं जी अब आधा गॉंट वा हमारी ठीक है जी जी अधिए गॉंट सिया आ गया है इसको पाडर बना ले और आधा गिराम दो बार खाए और पानी से दे और वजन भी कम करना हो तो एक चुटकी खाने का सोड़ा और एक चुटकी नमक जैतून पानी में मिलाकर इस पानी से दे गॉंट सिया तो वजन कम होने के साथ उनके जोडों का दर्द भी या कहीं भी दर्द हो उसका ठीक होना मुम्किन है जदिके दिल ऑपरेशन और अर्ट ब्लॉकीज और यह सब इस उमर में होने लगता है जहां पर आप और हम हैं इसमें खुन गाड़ा होने लगता है और वो खुन क में चर्बी हमारे दिल की रगों में जमने लगती है और जब जमने लगती है तो फिर दिल को परिशानी होती है खुन ठैकने में तो इससे हम अच्छे रह सकते हमेशा दो दो बार ऑप्रेशन होगा है एक नुस्का जो मैंने अभी बताया आपकी पत्नी के लिए वही नुस्का एक चुटकी नमक जैतून एक चुटकी खाने का सोड़ा पानी मिला कर तिन में एक बार या दो बार लेना शुरू कर दे अगर आपने य बार बार ऑपरेट कराना पड़ता है खुन की चर्वी को भी काटता है और कॉलिस्टॉल को ब्रट प्रेशर को सबको ने अंत्रित रखने की ताकत है राजस्तान से हैं उस्मान जी हमारे साथ लेकिन उससे पहले आप सभी को बताना चाहूंगी दर्श को कि आप लोग हर ए सब्सक्राइब तो पहचान करने के लिए यूट्यूब पर आप देख सकते हैं सारी वीडियो के गौन सिया कैसा होता है या जो और गौन हकीम सहाब बताते हैं वह कैसे होते हैं क्योंकि अगर आपने मार्किट से खरीदा नकली आपने खरीद लिया तो उसका साइद इफेक सासद कर लेते हैं सुआगत सरापका हालो एक उस्मान जी आपको मेरी अवाज मिल पारी है सबसे पहले सर्टी वी का वॉल्यूम कम कीजिए नमश्कार सर्टी वी का वॉल्यूम प्लीज कम कीजिए सर जी-जी सवाल कर लीजे सब्सक्राइब आपने बोला जी-जी क्या सुन रहता है मेरी मात्ताजी एउनके सिर्ण और कन्नों के अंदर सुन रहती है मैडम सर में जी उम्र कितनी है उनकी सरी इज बता दीजे उनकी ऐसे मेडम 56 एर ठीक है सर तो दिखें ऐसे बैठें आप समझ लीजे और में सिखा दीजे ऐसे बैठें और ये कान ये बॉंडे से लगा है ऐसे नहीं लगे तब भी कोशिश कर रहें ये एक सर्साइज है ये फीजियो थेरेपी कहलाती है ये तीन मिनट रोजाना करना है एक साथ नहीं कर पाएंगे तो एक एक मिनट करके पूरे दिन में तीन मिनट ही तो करना है यह जरूर करवा है, और एक यह थोड़ी यहां से पकड़ें अपनी, और इसे ऐसे मोड़ें, लेकिए मैंने इत्ती मोड़ी कि मैरी थोड़ी यहां तक आ गई, रही हम ऐसे, और फिर यह ऐसे, यह आप तीन मिनट यह भी करें, छैसे मिनट यह एक्सरसाइज, बहुत अच्छ साइज है, जो आपकी मम्मी को परिशानी है, और एक आता है, गौन सियाह, सियाह मतलब काला, यह असली लेना शर्त है, क्योंकि नकली बेहिसाब मिलता है, गौन सियाह खरीद लें, असली, और आदा गिराम सुबा नाश्टे के बाद, आदा गिराम शाम को खाने के बाद, दूद या पानी से देना शुरू कर दे, आपकी मम्मी को फायदा होना मुंकिन है. बात कर लिते हैं नीलम जी से, स्वागत है माम आपका? हां जी. कहां से बात कर रही है माम? अजमा मैं तुस्टे कर रहे हैं जी. आपका सवाल क्या है? इडियो में दिक्त है नहींन रगां अधियां हडियां हडियां स्बद्दयर की अरफ मेरे द्यारी वक्त हे छाला दंतर का है कि अज़तीर द्याकरती मैं हद्य किप आंगी। है Response है when द्यादी 10 के बार आपको वस उन्मी इसका उस बहुत ही कम हराम दिगलाता था नी, एक कम मज़ना एक कम मज़ने बहुत जाता through ठीकड़ी ठीकड़ी अजर एक कमसख मज़ना आप एक साल तक खाते रहें आदा किराम सुबा आदा किराम शाम यह अडियों कि jsem खृराक है और इसको छोड़े नहीं, पहली दफा में आपको कम फायदा है, कोई बात नहीं, दूसरी दफा में आप शुरू करेंगे तो और तेजी से फायदा होगा, और तीन-चार बार आपको ये लेना पड़ेगा, पूरे एक साल तक खाये, आपकी हड्डिया, जितनी आपकी उमर है उसी की बड़ाबर मजबूत हो सकती है, बिहार से है शन्नु आलम जी, स्वागत है आपका, आमें, जी सर्थ, कौन से हम मांगाने कह रहे हैं, मगर कुन से क्या साइधा क्या नुक्तान है, किसके लिए मंगवाना है, और उनको परिशानी क्या कुछ है, आपने लिए मानाते सिलिब्डिक्स है, उम्र कितनी है आपकी, सिलिब्डिक्स है, कमर से लेके पैर तकला, जंजनाहर तलतलाहाट रहता है, हाँ, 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 एक्चली गाइस कब्दियर तरहता है, एज बता दीजे अपनी, चालिज वरव, ठीक है सर, जी, अच्छा दिखिए, गौन सिया से धार, पाइदा होता है, जो आपको रोग है उसमें, सिलिब्डिस में, साइटिका में, कुटनों के और जोडों के, कहीं भी दर्द में, तो यह दवातो इसही लिए है, और इसको खाना होता है, आदा-दा-दा-गिराम, सुबह-नाच्टे के बाद, रात पो खाने के बाद time लिकिन असली डेना ज़रूरी है ये बेहिसाब नकली है नकली मत ले लिय ना बारहा में कहता हूँ सबसे कि ये लिएमानों ने नकली बना लिये हैं और नकली चीज़ें उससे मिलती जुबती चीज़े देने लगें और पेशेंट वह लेबाले होते हैं को पता नहीं होता तो असली ले लीज़े और आपको अगर ये चाहिए कि आपका पेट भी ठीक रहे जो आपको दूसरी बीमारी ये पेट की वह भी अच्छा हो जाए तो सौफ और धनिया सौसो गिराम लेकर इसका पॉडर बना ले और एक चमच भर के खाएं इसमें आदा गिराम गौंसिया मिलाकर और दूसरे इस्तमाल किया करें दिन में दो बार खाने के बाद तो आपके सभी रोग अच्छे होना मुम्किन है